उत्तर प्रदेश की प्रताब गट जिले में आज सुभा एक भीशन सेड़क हाथसा हो गया हाथसे में एक ही परिवार के नौ लोगों की दर्दनाक मौत हुई रुतकों में चार पुरुष, तीन महिलाएं, एक बच्चा और किशोरी शामिल है जबकि एक वेक्ति यहां गंभी रूप से घायल है, जोसे लखनाओ के लिए रैफर किया गया है मौके पर पहुँची पुलिस ने शवों को खबजे में लेकर जाच शुरू कर दी घटना आज सुभा करीब साथे पांच बजे की है, जब नवाब गंज इथानाक शेतर के वाजिदपुर में ट्रक और स्कॉर्पियो की सीधी भिडंत में स्कॉर्पियो के परखच्चे उड़ गए और उसमें सवार नौ लोगों की मौत हो गई हाथसा इतना भीशन था कि कार को गैस कटर से काट कर मृत्कों की शब निकाले गए बेटी की सगाई के लिए ये लोग घर लौट रहे थे और इस दरदनाक हाथसे में नौ लोगों की यहाँ पर मौत तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं किस प्रकार से स्कॉर्पियो गाड़ी के पर खच्चे यहाँ पर उड़े हुए हैं कितनी भीशन तक्कर हुई होगी ये तस्वीरों में देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं हाला कि एक व्यक्ति यहाँ पर घायल हुआ जिसे रखनाओ के लिए रैफर कर दिया गया है लेकिन बाकी नौ लोग एक ही परिवार के नौ लोग इस सड़क हाथसे का शिकार हो गए नौ लोगों की यहाँ पर मौत हुई है तस्वीरे आप देख पा रहे हैं अपनी टैलिविजन स्क्रीन पर गैस कटर से सकार्पियों को कट करके और फिर लोगों के जो शव हैं वो बाहर निकाले गए इतनी भीशन टकर ट्रक और सकार्पियों में यह टकर हुई साफ आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं दर्दनाक सडख हाथसा और नौ लोगों की जान ले ली इस सडख हाथसे ने बेटी के सगाई करकर घर लोट रहे थे यह सभी लोग और नौ लोग इस दर्दनाक सडख हाथसे का शिकार हो गए टकर कितनी भीशन हुई होगी या आप तस्वीरों में देखकर अंदाजा लगा सकते हैं किस प्रकार से टक और स्कॉर्पियों की यहाँ पर टकर हुई गैस कटर से काट कर गाड़ी को अलग किया जा रहा है ताकि लोगों को बाहर निकाला जा सके जो लोगों के शव है उन्हें बाहर निकाला जा सके भीशन हाथसा सडख हाथसा यह आप देख सकते हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर बेटी की सगाई करकर यह सभी लोग घर लोट रहे थे नौ लोगों की जान चली गई इस दर्दनाक सडख हाथसे में तस्विरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कितना दर्दनाक यह हाथसा हुआ होगा करीब सुभा साड़े पांच बज़े की घटना है यह साड़े पांच बज़े यह हाथसा पेश आया दर्दनाक सडख हाथसा नौ लोगों की जान यहाँ पर चली गई हालांकि एक को गंफी रवस्ता में लखनाओ रैफर किया गया है जो घायल है बेटे की सगाई करकर यह सब भी लोग घर लाट रहे थे तस्विरों में देखकर यह अंदाजा लगा जा सकता है कि कितना भीषण यह सडख हाथसा हुआ होगा कितना दर्दनाक यह सडख हाथसा हुआ होगा एक ही परिवार के नौ लोगों की जान जाना बहुत बड़ी बात हो जाती है शोग की लेहर चा गई बेटे की सगाई के लिए घर लोट रहे थे ये लोग और इसी दोरान सुभा साड़े पांच बजे दर्दनाग सरखाथ सा पेश आया